अस्सलाम वालेकुम। pehli iftari पर अंडे से बनी एक ऐसी रेसिपी बनाएंगे जो बच्चों से लेकर बड़ों को भी बहुत पसंद आएगी और लो बजट रेसिपी है। घर में रखे कुछ सामान से आप ये रेसिपी बनाकर तैयार कर सकते हैं, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें एक बोल लेना है और इसमें ऐड करना करना है हमें पाँच बड़े साइज़ के प्याज ले लिए, इसको हमने स्लाइसेस में कट कर लिए हैं। चार एग लिए हैं जिसको हमने चार चार पीसेज में कट कर लिए हैं और इसको प्याजों को हमें ले लेना है एक बोल में। और प्याज बोल में लेने के बाद अब इसमें ऐड करना है हमें नमक। तो वन टीस्पून हम यहाँ पर नमक ऐड कर देंगे और अच्छे से नमक को मिक्स करेंगे ताकि जो प्याज के लच्छे हैं ना वो अच्छे से खुल जाएं। ये देखिए इस तरह से। अब 10 मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। 10 मिनट बाद प्याज सॉफ्ट हो गए तो इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, कुछ पाउडर मसाले और अब इसमें ऐड करना है one teaspoon chilli flakes, one tablespoon मोटा कुटा हुआ धनिया, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर और two teaspoon chaat masala powder add कर देंगे। और अब जाएगा इसमें चार हरी मिर्च बारीक कट की हुई, एक मुट्ठी हरे धनिया बारीक कट किया हुआ। और अब बाइंडिंग के लिए हम ऐड करेंगे इसमें एक आधा कप बेसन। बेसन आप देख लीजिएगा, पहले मिक्स कर लेंगे, अगर कम लगा तो और ऐड कर लेंगे। बहुत अच्छे से अब इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमने इस तरह से एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब इसमें ऐड करेंगे हाफ एग। तो आधा एग हमने इस तरह से बॉईल किया हुआ बचा कर रखा हुआ था, इसमें ऐड कर देंगे। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और बाइंडिंग भी आ जाती है इसमें। अब देखिए बहुत अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है, ये परफेक्ट है। अब इसमें हमने थोड़ा सा पोर्शन लेना है इस तरह से, जितना बड़ा हमें कबाब बनाना है। ये देखिए इस तरह से हाथों पर फैला लें, हाथों को थोड़ा सा ऑयल लगा लें हाथों पर, उसके बाद ये चिप चिपकेगा नहीं। अब देखिए हमने जो बॉयल एग कर कर रखे हुए थे ना, एक पीस लेना है, इसमें स्टफ कर देना है और इसको कबाब का शेप दे देना है। तो देखिए एक हमारा जो स्नैक्स है वो बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरह हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अभी मैंने चार बनाए, इनको फ्राई कर लेते हैं पहले। तो देखिए एक कढ़ाई में हमने ऑयल गरम कर लिया है, हाई फ्लेम पर पहले अच्छा गरम कर लिया, एकदम हाई हीटेड हो गया। उसके बाद फ्लेम को लो टू मीडियम कर दिया। अब यहाँ पर सभी जो स्नैक्स है ना उनको फ्राई कर लेंगे। तो देखिए जितने भी इसमें आ जाएं उतने ड्रॉप कर दीजिएगा, दो दो कर कर हम फ्राई करेंगे। तो एकदम अच्छा गोल्डन कलर आने तक लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा ताकि अंदर से भी ये कच्चे ना रहें। तो देखिए यहाँ पर हमारे जो स्नैक्स हैं बहुत अच्छे फ्राई हो चुके हैं, एकदम अच्छा कलर आ गया है और खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है माशाल्लाह। तो बस इनको और थोड़ा सा और फ्राई कर लेंगे और फिर इसको हम बाहर निकालेंगे। एकदम क्रिस्पी से फ्राई हो चुके हैं, तो बस अब बाहर निकालेंगे और सर्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम सर्व कर लेंगे। और आज की मेरी ये रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा। इसको सर्व कीजिए टोमेटो केचप के साथ, मिंट चटनी के साथ। मिंट चटनी की रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको कट कर कर भी दिखाना चाहूँगी। ये देखिए बहुत ही टेस्टी से हमारे ये स्नैक्स बनकर तैयार हुए हैं, जो बच्चों को तो बेहद पसंद आएंगे। इस इफ्तारी में ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।